Good afternoon eighth class. So मध्याह्नम एट्थ क्लास हम अपना सप्तम पाठ पढ़ रहे थे विज्ञान प्रहेलिका, जिस पाठ को हमने पढ़ करके उसके अर्थ को लिखा और अब हम आज लिखेंगे इस पाठ में शब्दार्थ। शब्दार्थ करने के बाद हम चलते हैं अभ्यास पे। अभ्यास में पहला क्वेश्चन है आपका, प्रहेलिका सस्वरम सस्वरम गायत उत्तरम च अन्वेक्षयत सयत। ठीक है, प्रहेलिका को आपने गाना है एक साथ गा करके और उसके उत्तर को क्या करना है, खोजना है। जो हमने पहले जब पहेली को पढ़ा हमने और उसके बाद हमने उत्तर को क्या करा, खोजा। पहली पहेलिका जैसे हमने पढ़ा, नित्यम भ्रमति योगी न महदूष्णो न पावकः विकासयति य पद्मम वृत्ताकारो वदन्तु का, है ना। इस प्रकार से पहेली पढ़ी तो इसका उत्तर हमने खोजा कि सूर्य है, है ना। तो हमने ये क्वेश्चन पूर्ण कर लिया है क्योंकि हमने सबसे पहले इस इन्हीं पहेलिका को जो हमारा पाठ था उनको पढ़ा, उनके उत्तर को खोजा, है ना। दूसरा क्वेश्चन हमें पूछा गया है इसमें एक पदेन उत्तरत, एक पद में उत्तर लिखिए। तो पहला क्वेश्चन पूछा है, क पूछा है इसमें, क क्षीयते वर्धते च, च कौन बढ़ता है और कौन घटता है। तो कौन बढ़ता है कौन घटता है, चंद्र, चंद्रमा, ठीक है, घटता है और बढ़ता है, ठीक है। दूसरा पूछा है, गगने शशिवत नित्यम क भ्रमति, आकाश में शशिवत अर्थात चंद्रमा के समान कौन घूमता है, तो वायुयानम। इसका आंसर क्या हो जाएगा, वायुयानम। जब हम पहेलिका पढ़ रहे थे उसमें आपने देखा होगा कि जहाँ भ्रमामि नित्यम न शशीन न भानु, अर्थात वह शशिवत तो घूमता है लेकिन वह क्या नहीं है, चंद्रमा नहीं है। तो गगने शशिवत नित्यम क भ्रमति वायुयानम। खगा कुत्र डयते, खगा अर्थात चिड़िया कहाँ उड़ती है, गगने अर्थात आकाश में। भुवि अर्थात ग पूछा भुवि प्रतितम किम, भुवि से कौन पृथ्वी में आता है, भुवि प्रतितम किम, भुवि अर्थात पृथ्वी में, ठीक है। तो यहाँ भी आंसर आ जाएगा वायुयानम, ठीक है। अगला पूछा है, तीसरा क्वेश्चन है, पर्यायवाचिनः शब्दान लिखत, पर्यायवाची शब्द लिखिए, ठीक है। पहला दिया है यथार्था, जैसे आपको समझाया है, पावकः, पावक के जो पर्यायवाची शब्द हैं वो हैं अग्नि, दहनः, वहन, अनलः, हुताशनः। ये हमारे पावक के क्या हैं, पर्यायवाची शब्द हैं। उसी प्रकार हमने भानु के लिखने हैं, भानु अर्थात सूर्य, ठीक है। तो भानु के हमारे पर्यायवाची आपको लिखाए भी हैं मैंने पर्यायवाची शब्द, तो क्या क्या होते हैं, दिनकरः, दिवाकरः, भास्करः, रवि, ये हमारे क्या हैं पर्यायवाची शब्द किसके, भानु के, ठीक है। शशि अर्थात चंद्रमा, शशि का अर्थ हुआ चंद्रमा। चंद्रमा के पर्यायवाची शब्द क्या क्या हैं, राकेशः, चंद्रः, मयंकः, रजनीशः।
ठीक है। भू भू अर्थात जो हमारी धरती है, ठीक है। पृथ्वी, धरणी, वसुंधरा, धरा, ये हमारे किसके पर्यायवाची शब्द हैं? भूमि के, भू के, ठीक है, भूमि, भू अर्थात भूमि के, ठीक हो गया। गगनम अर्थात आकाश, आकाश के पर्यायवाची शब्द क्या क्या होते हैं? व्योमः, अंतरिक्षः, शून्य, आकाश, ठीक है, ये हमारे गगन के पर्यायवाची शब्द है, आकाश के, ठीक है। अगला है शूरः, शूर मीन्स होता है देवता, देवता के पर्यायवाची शब्द हैं देवः, अमरः, विबुधः, निर्जरः, ये हमारे किसके पर्यायवाची शब्द हैं? सुर अर्थात देवता के, ठीक हो गए। तो यह हमारे पर्यायवाची शब्द और एक पदेन उत्तरत, ठीक हो गया। अगला है इसमें विलोम पदानि लिखत, विलोम पद लिखिए। जैसे यहाँ यथार्था तुम्हें समझाया है, वर्धते अर्थात इसका विलोम है क्षीयते, बढ़ना, इसका अर्थ क्षीयते का अर्थ क्या हो गया? घटना, ठीक है। वैसे हमने करना है उष्ण, उष्ण का विलोम शब्द होगा शीतः, उष्ण अर्थात गर्म, शीत अर्थात ठंडा, ठीक है। जीवः जिस पे जीवन रहता है और इसका विलोम पद क्या हो जाएगा? अजीवा, जिस पे जीवन नहीं है, ठीक है। शुभम अच्छा कार्य, ठीक है, अच्छा। अशुभम मतलब बुरा, ठीक है, गंदा जिसे हम कह सकते हैं, ठीक है। अगला है अमृतम, अमृत, और इसका जो विलोम शब्द होगा मृतम या विष, जिसको हम अमृत का विलोम शब्द सभी जानते होंगे कि विष है, ठीक है। नरः, नर अर्थात पुरुष, और नारी, इसका क्या हो जाएगा? विलोम शब्द हो जाएगा, ठीक हो गया। अगला क्वेश्चन है इसमें उचितम मेलनम कुरुत, उचित मेलन कीजिए। पहला दिया है पद्मम, जो हमारा जो पद्म है, जो कमल है, वो कहाँ खिलता है? सरोवर में, ठीक है, तो क्या आ जाएगा? सरह। चक्राणि पहिया, उस किसके होते हैं? रेलयानम, इसका जो सही मिलान है चक्र का, पहिए का, किससे है? रेल से, ठीक है। जनवाहनम, जनवाहनम अर्थात जनता को ले जाने वाला, लोकयानम, बस, ठीक है। यंत्राणि, जो यंत्र हैं वो क्या है? विद्युत चालयति, ठीक है। रश्मय अर्थात किरण किससे मिलती है हमारे, हमें? सूर्य से, ठीक है। तो ये हमें आज हमें सिर्फ पांच ही क्वेश्चन करने हैं जो मैंने आपको समझाए, और इन क्वेश्चन को मैं आपको भेज दूंगी, इन क्वेश्चनों को आप अपनी कॉपी में करोगे, ठीक है। Eighth class.